ओम शांति जैसे कि नया सूर्य और नए अंधकार को मिटा कर और हमारे जीवन में रोशनी ला रहा है तो आप सभी को आज दिवाली के चौथा दिन नव वर्ष उसकी बहुत बहुत वधाई हो वधाई हो नया वर्ष कहता है मैं बहुत सारी आशाएं मैं बहुत सारी उमीदें लेकर और बहुत सारे अच्छे कर्मा आप करो उसको लेकर के आया हूं तो क्या करेंगे सूरे की तरह हम चमकेंगे सूरे की तरह भले हम पूरे जगत को तो रोशनी नहीं दे पाएंगे परन्तु हम ये एक लक्ष जरूर रखेंगे और इस लक्ष की शुरुवात हम स्वयम के घर में एक दीपक जगा कर करेंगे और बीपक जगाने से जो रोशनी होगी उस रोशनी में हम क्या देखेंगे हम देखेंगी नई आशाएं नई उमीदें एक नया लक्ष और उस लक्ष को पाने के लिए हिम्मत उच्सा उमंग साहस ये सब हम अपने में भरेंगे और भर करके हम उस लक्ष पर पहुँचने के अपने कदमों की शुब सुरुवात करेंगे इसको कहते हैं नव वर्ष की स्वयम के प्रती शुब भावनाएं और शुब कामनाएं और यही शुब भावनाएं और शुब कामनाएं हम औरों के प्रती भी करें ठाकि उनके जीवन के अंदर भी उमंग, उच्सा और आनंद भर वह भी खुशियों में रहे और हम भी खुशियों में रहें, तो आप सभी को नव वर्ष के आगमन की बहुत बहुत वधाई हो और नए वर्ष का, नए कर्म करने का, स्रेष्ट कर्म करने का, स्रेष्ट लक्ष पर पहुचने के, लक्षन को धारन करने का, अभिनंदन, अभिन अभी नंदन अभी नंदन अभी नंदन ओम शान्दी